आवाज विश्श कारेक्रम में आपका स्वागत है और विशेश में इस समय हमारे साथ है डॉक्टर मेडिकर इंटरनाशनल सेंटर अमेरिका के अनिल वग्दे सहेंट और इस समय अमेरिका का सेटल शेह ये सब पुरी दुनिया में चर्चा में है एक वक्त वो भी था जब आवसा है डॉक्टरा मेड कर विदेश में पढ़ाई कर रहे थे और तब वे कास्ट सिस्टिम पर अपनी बात को बड़े मुखर होकर कह रहे थे उस वक्त भी उन्होंने इस बात को बड़ी ताकत से कहा था कि यदि भारत की जाती वेवस्था भारत के लोग अगर भारत की सीमाओं से पार चले जाएंगे तो ये जाती वेवस्था वहां की भी एक बड़ी समस्या के रूप में खड़ी हो सकती है और इसी बात को आज इतने बरसों के बाद सौ साल का वक्त बीच चुका है और इन सौ सालों के बाद आज अमरीका में अमरीका का एक बड़ा शहर है अमरीका के पश्चिमी तेट पर ये एक ऐसा शहर माना जाता है सियेटल जहां पर जो हाई-केक कंपनिया है इन कंपनियों का ये एक बड़ा केंदर बाना जाता है और यहां जितने भी अप्रवासी लोग होते हैं ये बहुत सारे होते हैं अपने अपने देशों से मतलब foreigners बहुत ज़्यादा अमरिका में यहां होते हैं और इसी कड़ी में दक्षिन एशियाई लोग भी वहाँ पर हैं और दक्षिन एशिया की जो समस्याएं हैं वो समस्याएं भी इस समय अमरिका की समस्याएं बन गई हैं लेकिन बड़े लंबे समय से आपने एक ख़वर को सिल में एक अपराद बन चुकी है और वो अपराद को बनाने की जो पुरी प्रक्रिया है उसमस्य को इस वक्त हम समझेंगे डोक्रार बेटगर इंटरनाशनल सेंटर के प्रवगता अनिल बागदे साहब से तूडियो में हैं बागदे साहब कारेकर में आपका स्वागत है और अमरीका में इतना लंबा समय गुज़ारने के बाद आज ये इस्थिति बने कि अमरीका का bottle शहर एक ऐसा पहला शहर बन गया कि जहां caste discrimination को crime कहा गया इसको अपराद घुशित किया गया और सेर का municipal council है उसके दाइरे में यह अपराद होगा ये तो एक अमरिका का पहला शहर हुआ लेकिन हम आपसे ये समझना चाहते हैं कि जाती को आपने भारत के बाहर कैसा महसूस किया क्योंकि आपका जीवन भारत का रहा और भारत के बाद भारत से निकल कर आप फिर अमरिका में गए तो अमरिका में आपने जाती को कैसे महसूस क जब से भी आप गये तो पहली दफा मैं अमरिका में गया था 2000 के आसपास जब हमने वहां पर 2004 में राजु कामडे के साथ में बावा साथ की जहनती का वहां पर आउजन किया था तब मैंने यह कहा था कि मेरा नाम उस पोस्टर पर आप ना लिखें क्योंकि उस पोस्टर पर मे हमको मतलब सतर करेना पड़ता है था कि हमारी जाती लोगom जानना पाए जब सीष्क का केस हुआ तब हमने इसके बारे में बहुत सारे समाध हमने बहुत सारे रिपोर्टर्स को बुलाया एक एक करके और उनके साथ में जो जाती पिडित लोग है उनसे हमने वारता लब किया तो लोगों ने अपनी जो कहानिया बताई जैसे सिस्को में ही एक हमारा मित्र है जो आग जब इसने मतलब बताने से इंकार किया नहीं बन वह इसके नहीं लुघे करते हैं नहीं लोग इसतरे से आप को टच से अप सबने पहएं को आप कौन से टेंपल में जाते हैं, कौन से त्योहार वगरे आप मनाते हैं, इस तरह से इन लोगों को ये, क्योंकि ये एक प्रकार की मानसिक विकृती है, कि आप मतलब उसकी जाती जान के क्या कर लेंगे, वह एक इनसान है, आपका एक कलीग है, उसके साथ में काम करिए, ले शादी हुई थी, और भारत से दुलन वहां गई, एक हमारी कलीग है, नाम नहीं ले सकता, तो जब वहां पर रिसेप्शन में पहुंची, क्योंकि वह जो उसका हजबन जो था, लड़की का, जो नूली मैरी, तो ये रिसेप्शन में गई तो लड़की पहले यही पूछती ये ये जो वारतालव जहां तहां होते रहा हैं, और सिस्को केस में तो हमने जोर भर के देखने लिया, वो तो सब के सामने रहा, वो तो एक्जाक्ली, लेकिन वाग्दे साहब, एक बात जो मैं समझना चाह रहा हूँ, जैसे आपने 2002 का, 2001 का, 2003 का जिक्र किया, कि जब आपन अबिटकर इंटरनाशनल मिशन का काम शुरी किया, कि इस मिशन पर आप काम करने लगें, और तब आपका, आपके भूमिका ये थी, कि मेरा नाम न लिखे, लोग पहचान जाएंगे, क्या 2023 में भी आप इसी भूमिका में रहें, नहीं, तो अभी हमारा काफी अर्षा बिच आते थे, लेकिन हम अपनी बात पूर जोर से आगे रख सकते हैं, लोगों से बात कर सकते हैं, हम अपना पूरा नाम देते हैं, लेकिन अभी भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं, जिनको ये डर है, और ये डर अवास्तविक डर नहीं है, ये इनका सच मुच का डर है, क्योंकि ज लोगों में भी आपके बारे में बताएंगी कि आरे ये तो रिजर्वेशन से आया है, ये तो प्रमेटिव एक्शन से आया है, इस तरह से तो आपको इन लोगों को इनका करियर अभी बहुत उनसे बहुत आगे है, तो उनको ध्यान से रहना पड़ता है, हमारा थोड़ा सा कि अभी हमने दर छोड़ देना चाहिए और हमने बात करनी चाहिए, जैसा कि आपने अफर्मेटिव एक्शन का जिक्र किया, हमारे यहां जब हम अफर्मेटिव एक्शन की बात करते तो लोग रिजर्वेशन कह देते हैं, और रिजर्वेशन को एक दूसरे नजरिये से दे देख्षा बनने के लिए जो अपना दावेदार भी है वो पुर जोर से बोल रहा है कि अफर्मेटिव एक्षन होना ही नहीं चीज़े यह लोग यहां से अफर्मेटिव एक्षन लेके गये हैं यह वहां पे जब आज पीपल पीपल आफ कलर करके इन्होंने अफर्मेटिव ए जिनके लेबर पे अमेरिका बड़ा हुआ है और उन लोग अपना हक मांगते हैं और सिविल राइट्स के लिए जो पुर जोर लड़ाई जो लड़ी है और उसके बाद में आफर्मेटिव एक्षन वहां पे जो आया है इसके खिलाब यह लोग जिन्होंने खुद आफर्मे करके जो इनको मतलब सुधाय मिलती है डाइवर्सीटी के जो डाइवर्सीटी का जो दायरा है यह यह जैसे यूएस में एक बोला गया है वहां पे जो निरनाई हुआ था कि आपके क्लास्रूम में उस तरह के सदस्य होने चीए जैसे बाहार में सोसाइटी है अगर मान से मिलेंगे आवा जाई जो भी तो वो उसका सोसाइटी का रिफ्लेक्शन होना चाहिए यह नहीं कि आप सारे लोग सारे बच्चे श्वेत के ही हैं या सारे ही अश्वेत के वो बरावर होना चाहिए और उस तरह से आफर्मेटिव एक्शन का वहां पर इजाद हुआ या इ इसे ही हम थोड़ा सा बरावरी का दाइरा मांगने लगे तो इनको मतलब काफी जलन महसूश हुई और यह बोलते हैं आरे यह तो इस तरह से मतलब हमको कम दिखा एक्जाम से विल राइट्स प्रोटेक्शन का जो प्रॉब्लेम जो इश्यू हम इस तरफ में देखते हैं व हमने सारे तर्क दी और सारे तर्कों से वह अग्री भी हुए अग्री होने के बाद में बोलते हैं लिकिन आज की तारिक में फैकल्टी इस जैसे कि हम उनके ही उपर है यह काईदा बड़ा नहीं है यह डिसाइड करेंगे कि हमें मतलब बैफरमटी एक्शन देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए आज की तारीक में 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 स्पीशली पी एच्डी कोर्सेस में फैकल्टी में कोई डिसर्वेशन लागू ही नहीं है वहां पर हमारे जो रिप्रेजेंटेशन है ना के बराबर है अगर हम टॉप 10 आयायम का जिक्र करें तो उसमें करीबन 600 फैकल्टी से उसमें से मुश्किलान 20-25 फैकल्टी अभी शिल्व करसकी हैं जबकि काईदे से करीब सोब लोग कम से कम होने चाहिए और फिर अभी तो ओवी सी डिजर्वेशन वगरे वगरे हैं तो यह जब भी हम समानदा का हक मानते हैं जब भी हम रिप्रेसेंटेशन का हक मानते हैं त इंप्रेसेंटेशन नहीं कार पता है तो इसके उपर जो सी एस्टेक्ट के तहथ मुकबदमा दायर हो क्योंकि यह हमसे हमको ज्यादा तकलिफ देते हैं जो कि गाउन में कब मारपीट होती है उससे भी ज्यादा तकलिफ इन लोगों से होती है क्योंकि यह जुए इनके उपर बिल्कुल S.C.S.T. Act के तहट इनके उपर कारवाई होने उसी है। इनिर्सिटी केंपस से होते हुए। फिर सोसाइटी से बहुत डिसकेशन से गुजरते हुए। अब यह कॉंसिल में कानून का हिस्सा बना। तो आप कैसा सोचने हैं इस इस होने को कोई रोक नहीं सकता। यह कानून बनेगा सिविल राइट के उपर जो वहां पे जो को सबसार ऐल सपीर अबाइट को मłemंती इस वा इसको सब्सक्राइब, वहां पीचार अगे बढ़ता है। ऐगर मिली तो चैसको से मिले से सेट इक नए हैंडिया में हरी जाना की चीजा हैं और काफी लोगो ने सेट कि यह होया उपने करोशिष में हम सब को शायद यहां शायद इस बात को रखने के लिए कॉंसिल मेंबर तो मैं थोड़ा सब थोड़ा पीछे जाना चाहूंगा जब दो हजार बीस में जब सिसको केस बना और उस वक्त हमने जो समवाद वहां के रिपोर्टर से हमारे कम्यूनिटी से हमारे ऑर्गनाजेशन स जब हमने समवाद बनाया और रिपोर्टर से बात करके यह कास्ट क्या जो जिक्रह हर अगबार में नियूआक टाइम्स वाशिंग्टन पोस्स ऐसे बड़े-बड़े अगबारों में इसकी चर्चा होने लगी इसके उपर आपेट्स आने लगे उसके बाद में हुआ यह की हिंदू अमेरिकंन फांडेशन जो वहां की ओरास्टर सी की जो एक अटेगरी में आता है तो इसलिए यह करी जो है जब एचे वहां पर कोर्ट में खड़ा हुआ कैलिफोर्निया सुपिरियर कोर्ट में तब हमने भी आम एमिकस भी फाइल किया और बेसिंग बीहाफ अब काहां से बनी किस ने इ PCB किया इस को तो हमने सिर्प कास्ट है वास्थे लिद्टा है कास्ट है और इसके उपर केसशन नहीं कर सकते कि वहां से संवाथ बढ़ा तो जब हुग थे अस्सेशन यह काफी अक्ति रहे और जिसनों काफी जो दो पूछा कि उनके उपर कितना होते हैं तो उस रिपोर्ट की हिसाब से चार में से एक अदमी पे वहाँ पर कास्त की ऊपर अन्या होता है तो वह प्रस्तूत है वहाँ पर और जिस रिपोर्ट का जिकर काफी बार काफी सारे court cases में वगरे वगरे होता है लेकिन संगटन जो है जो एक्टिविस्ट जो लोग है वो भी साथ में जुड़े यह जरूरी है कि आप लोग जब जैसे सियाटल का जो केस हुआ जैनिवर 21 को इसको शमा सावन जी ने यहां पर प्रस्तूत किया city council में उनके उनके process जो है वहां पर इतने बढ़िया से चलता है कि हर मंगलवार को इस case के उपर आप वहां पर जाके बारा बज़े आप अपना लिख सकते हैं कि मेरे को बोलना है दो बज़े आपको लिए वो फिर वो एक जूम टाइप्स वहां पर चालू हो जाता है वहां पर आप आप सब्सक्राइब है जैसे चौदा तारीक को करीबन एक सो साथ रिजिस्ट्रेशन थे लेकिन बोलने का मौका सिर्फ करीबन साथ लोगों को मिला उसमें से करीबन तीन लोगों को छोड़के बाकी सभी ने इस ओर्डिनेंस का सपोर्ट किया बोला कि यह यह ओर्डिनस पास इन सब को कि यह जो अमिकस ब्रीफ हम लिखने जा रहे हैं यह आप देखिए कि यह बराबर है या नहीं है क्योंकि हम तो उसमें पूर्जोर से लिखना जाते थी यह इसका जनम कहां से हुआ इसका हिंदुधरम से हुआ लेकिन हमारे वहां के जो लॉयर्स हैं उन्होंने मन City Council को लिखा कि इसको pass करना ज़रूरी है कि उनको उनको ऐसे भी उनिर्सिटिस में तो काफी discussion होई रहा था तो करीबन 170 plus civil rights organizations में organizations ने Seattle City Council को लिखा कि ये pass होना चीह हमारे अमबेट कारट करताने में वहां पर शुबह दो बजए वहां पर Seattle City City Council के सामने बरफ में लोग खड़े रहे क्योंकि होता यह है कि जो ब्राह्मनवादी जो समस्ताय हैं यह ट्रक भर भर के लोगों को ले के आते हैं और फिर बाकी के लोगों को बोलना ही नहीं बोलने का मौका ही नहीं मिलता इसलिए हमारे कार्यकरता वहां पे दो बजे से खड के लिए कैलिफोर्निया से है कैलिफोर्निया से लोक लोग वहां से लोकल सिख्र समूदई में आए जो माहोल देखने लाइक ता है जय भीम के जय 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 भीम जय भीम के जो नारे लगे हम तो यहां से देख रहे थे रोंग टे खड़े हो गए तो यह माहौल बनाना कार्य करताओं को लाना academics को लाना organizations को लाना यह सब सभी आमेट कराई जो organization से सभी इकटा आके इन्होंने पूर जोड़ से लिए जो black lives matter जो बीच में चला था black lives matter उसमें भी जो civil rights के बारे में और कास्ट के बारे में फिर लोगों को और भी जागरूती हुए तो एक पूरा यह पिछले दो तीन सालों से जो जो एक्टिविजम चला है after Cisco case the resolutions being passed in universities academics writing about it in opeds and things like that activists talking to the reporters writing in New York Times Washington Post and all of these important publications there so all of that has kind of culminated into this this of course we had some setbacks in the Santa Clara county और सबने मिलकर इसे फिर इस अंजाम तक पहुंचे और हम भले ही कि schedule class Dalit but हमें जो brahmin लोग है उनका भी काफी सहयोग मिला है जो लोग liberal है जो चाहते हैं कि यह गलत है क्षमा सावन्त खुद भी उचे समुदाई से सो काल उचे समुदाई से हैं या ब्रामिल समाज से हैं लेकिन उन्होंने भी और बहुत सारे ऐसे लोगों है जिन्होंने इसका पूर्जोर समर्शन किया एक बात वाग्दे साब मैं इसे से जोड़ कर आपको पूछना चाह र सब्सक्राइब का इंडिया में भी अभी पूर्जोर से कानुन से अफराद है वहां भी उन्टचिबिटी तो खैर नहीं है यह क्या हो रहा है कि कास्स डिस्क्रिमिशन इस तोड़ा सा हलका सा स्वरूप बदलता जा रहा है थोड़ा सा स्मार्टेस कि आपको कोई आके गाल च्छिए पर बद कर लेते हैं तो इस तरह सी जब अपने संगठन बना लेते हैं कि ब्रामिंट शाल या जो कुछ में है आपको जो gडिने प्लेशेस में आप हम से कास्ट जा लुन कर सकते हैं लनाओUA यह क्यों चाहते है जाकी तो पता है तो आपको पर्मोर्शन दूर नहीं दू को लाओं नहीं लाओं यह क्यों चाहिए लाकर då आगर बना चुछ अची होती हो, भी है जो चीज हमें चुपाना चाहते हैं, भूलना चाहते हैं जैसे उनकि बाबासाब्ग जी ने कहा था वैसे आप तो जान्गे, मतलब म Elias मेरे उपर में यह छोड़ेंगे, तो इस ने तरह से यह थोड़ा सा सफिट canal होते जा, अच्छा क्या आपने वहां ये भी देखा कि आपके जो वर्किंग सेक्ट है वहां पर पर्टिकुलर जो हाइर पूजिशन्स है यह हाइर पूजिशन्स में जाने के लिए यह डिस्क्रिमिनेशन कही प्रभावित किया इसने अफकुर्स मैं अच्छा करते हैं नाम नहीं लूगा तो उनको कंपने में काम करते करते काफी साल हो रहे तो उनको पर्मनेंटेक्टर के तरफ से काम करते काम करते तो उनको गाम बिगाड़ा और उसने जा कि एंपलोई था उसने जा कि उसको कान्फर्ट किया कि तुम्हे क्या मिला? अमेरिकन कंपनी है वो मेरे को फुल टाइम एंप्लाइमेंट दे रही थी मैं तो सब कॉंट्रक्टर करके काम करी रहा हूं अच्छा कर रहा हूं इस हमारे मेरे परफॉर्मस को देखे उन्हें फुल टाइम आफर दे थी तुन्हें उसमें टांग अडाने की क्या तो इस तरह हमें जो कोवीड वगरे का जो हुआ था तो इनके साथ में मिलके हमने कोवीड के लिए काफी सहाय ता करी ऑक्सिजन इनके साथ में हम काफी बर्सों से मतलब काम कर रहे हैं इन्हों ने हमें एक कंपनी है अगे नाम नहीं लूँगा कंपनी को हमने इंट्रडूइस किया कि अब हमें अच्छा कास्ट के ऊपर एक प्रेजेंटेशन बनाया है अम प्रेजेंटेशन लेके गए डावरसिटी जो सदसे थे उनको उमने प्रेजेंटेशन दिखा है कि इस तरह से हम बोलेंगे यह है उन्होंने बोला हाँ ठीक है अभी आपका कारेकरम फिक्स हो जाएग और आप बोलिए एक अपती के बाद में मुझे फोन आता है कि अनिल वहां पर किसी ने बात नहीं हो सकती तो तुम्हें आके फिर से एक बार वहां पर प्रेजेंटेशन देना है इस बार पूरी डावरसिटी कॉंसिल पूरी वहां पर रहेगी एचार वहां पर रहेगा प्रेजेशन जो तुम्हें हमें फिर से भुलाया गया हमने फिर से वहां पर प्रेiles किया है सब लोग थे वहां पर इनक्रीजन की नहीं है इसको ना रखे और ताबू जो है और तो तो भूड़े उसको तो यह कोई बात नहीं हुई हम तो मतलब बात होनी चाहिए फिर बोलते है देखिए हमारा जो प्रेसेडेंट है वह भी शेडुल कस का है जो रामनात कोविन साथ हमारे प्रेसेडेंट है बोलती है वो down कास którą कहीं प्रसिडिंट हैं वह भी हमारा समय को तोड़ता है और बात करनी चाहिए तो फिर से अफरिकन अमिदी बोलती है कि समाज यह हूवा है, यह क्यों तूटा है, इसको जोडने के लिए हमने इस सब्जेक्ट पे बात करनी चाहिए तकि इसको जोड सके हां कारिव款 हम समझ सके कि क्या है कि नहीं है, लेकिन हुआ एसा कि हूड हेड ने रिजाइन किया और उसके बाद में हमें तभी बुलाएंगे तो यह बात से यह समझा जा सकता है वाग्दे साहब की यह बात सिर्फ केवल नाम से नहीं आती कि किसी के नाम से उसको पहचाना जाए कि वह फला जाती का यह केवल यहीं पर नहीं है बलकि इसके इसके कुछ मैथोलोजिकल भी बेस है और उसके आधार पर यह खड़ा है तो आपने यह सारी चीज़े वहाँ पर अब्जर्वेशन में आई है आपके आपको आपको क्या लगता है मतलब एक अमिनकर इंटरनाशनल सेंटर के रूट में जब आप इस काम को आगे बढ़ाते है तो अभी तो यह सियाटल में बात आई लेकिन इसे नेशनल कॉंसिल तक पहुंचने के लिए यह की क्या इस्थितियों का सामना करना पड़ेगा क्योंकि अमोमन इस्थितिया सब तरफ तो यह होगी बिल्कुल बिल्कुल सो लाइक बहुत सारे लोग जो है वह अच्छा नहीं किया तो देमोक्राटिक पार्टी क्यलिफोर्निया में यह अल्रेडी यह है और इस तरह से यह हर सीटी में आगे आगे बढ़ेगा जहां तक हमारा अनुमान है हर वक्त को हर चीज को टाइम लगता है जैसे सिस्को केस के बाद में सियाटल तक का सफर आसानी से नहीं ह आएगा वहां पर भी डिसकेशन होगा और फाइनली यह जो टाइटल सेवन है जो वहां पर भी हम पूरी पुर्जोर कोशिश करेंगे कि वहां पर यह इसका इसको एक्स प्लिसिटली मेंशन किया जाए और यह कानून पूरा अमेरिका में बने चलिए आपका यह संगर्ष बड़ा मजबूत रहा और इस संगर्ष को एक पहली पायदान पर सफलता तो मिली है लेकिन हम इस बाचीत को अगर पूरा करना चाहेंगे तो इस सवाल के साथ पूरा करना चाहेंगे कि इस तरह का कानून कि एक कास डिस्क्रिमिनेशन को क्राइम माना जाए यह सियाटल में हुआ अमरिका में भारत में यह कानून बड़े लंबे समय से हैं लेकिन भारत में तब भी हम लोग यह देखते हैं और हर एक सब्ता में दो सब्ता में ऐसी कोई बड़ी घटना बयावब बन जाती है कि जो उस वक्त की लिडिंग नियूज में आती है कि यह कास डिस्क्रिम होंगे या फिर इसके लिए और भी तरीके से कि कुछ काम करने की जुरूरत आप महसूस करते हैं अमरिका में तो कानून पूर्जोर से एक बार अगर कानून बना तो जो व्यवस्ता है जो भारत में जो व्यवस्ता है कि इन्वेस्टिगेशन भी यही लोग करेंगे लोगों को बरी कर दिया गया है एक ही आदमी को वहां पर कुछ हुआ है और जिस तरह से हमने पिछले हिसाब से देखा है कि जैसे जैसे आप उपर के नया लेव में जाओगे तो उनको भी छोड़ देते हैं या तो फिर कम कर देते हैं तो इस तरह से अकसर इंडिया में होत है तो आपकोर्स इस रहे यह बर इसका ऐस तो इसके बराबर बहोश को थे बराबर शिक्षा भी लेकिन अमरीका में पूरी वेवस्ताइश इस तरह से नहीं है構ा पर बी जूदी सिस्टम है जो भी सिस्टम से तो अगर एक吧 कोई अगर नए nar हल buscar गो तो नाए जरूर होगा इस इस लोग यह जो आपर का सोकाल अपर कास जो लोग है इन्होंने यह जान कर चाहिए कि अभी जो लॉव बना है इसका पुरा सम्मान करे अगर लॉव को यह तोडएंगे तो इनको उसका भूपतां जरूर करना पड़ेगा इंडिया सरीका परिश्मेंट भी रहेगी इंडिया समान नहीं होगा कि आप कुछ भी कर लो और कुछ नहीं हो सकता वैसा अमेरिका में बिल्कुल इस बाच्चित को मैं पूरा करना चाहूंगा एक रिमार्क अगर मैं आप से लेना चाहूं इस पूरी घटना पर तो क्या रिमार्क होगा आपका नहीं मैं बहुत अच्छा काम किया में मिलके जो अमेटकर आमेटकर किंग स्टडी सर्कल अमेटकर असोशिश्च नार्थ अमेरिका एक्वैलिटी लैब्स और बाकी भी रवीदा सिया समाज इन सब लोगों ने जो सब मिलके जो साव किया है यह आगे भी करते रहें मैं हमारे पॉलि इतिहाशिक फैसला है और इसको हम पूरे अमेरिका में हम जरूर फैलाएंगे इसका इंपॉर्टन्स इसले भी इंडिया के लिए इसले भी इंपॉर्टन्स है कि वहाँ पर अगर कोई चीज होती है तो उसकी गुझ दूर-दूर दुग पहँंचती है इंडिया में भी वा और हल ही में सेटल में जो वहां की मुनिसिपल कॉंसिल ने जिस एक्ट को पास किया एक क्राइम के रूप में जातीगत भेद्भाव को स्विकारा और जातीगत भेद्भाव को एक क्राइम के रूप में स्विकार में यह जो पूरा ग्रूप जो है अमेडिकल इंटरनाशनल से और इनके जो नित्र और्सार काम करते हैं जुकर इस बात के लिए पुरिजोर दबाव बनाया यह बात यूइशिटी दिस के केंपस केंपस में प इस बात रहती है और बात चुप छुप चुप कर होती है ये चुप चुप कर होने वाली बात को उजागर करते हुए अमेरीकी कानून के दाइरे में इसको लेकर आना ये एक बड़ा उपलब्धी के रूप में भी देखा जाएगा इसे एक एतिहासि घंटा के रूप में भी देखा जाएगा भारत की सिमाओं के पार जाती का आइडिन्टिफिकेशन और फिर जाती गत भी दाओ को एक क्राइम के रूप में स्विकारना तो इस बात को हम लोग यहाँ पर रोकना चाहेंगे सर आप हमारे साथ आएं हमसे बात्चीत की इस पुरी बात्चीत के लिए आपका बहुत तर्लेवाद आप बने रहेगा आवाज इंडिया के साथ प्रोग्रेम आगे भी जारी है